हेलो तो दोस्तों, जिस तरीके से बिहार पुलिस में बड़ी स्तर पर धांधली हुई है, इसके परीक्षा रद्द होने की अब पूरी इंफॉर्मेशन मिल रही है। बिहार सरकार ये अब समझ चुकी है कि अलग अलग जगहों पर बड़े स्तर पर जो धांधली हुआ है, चाहे न्यूज़पेपर हो अलग अलग तरीके से लोगों तक पहुंच चुका है, ये धांधली अब छिपी नहीं है। सिपाही भर्ती परीक्षा पूरे राज्य में नकल करने और कराने के मामले में अस्सी से अधिक लोगों की हुई गिरफ्तारी, ग्यारह परीक्षार्थी पकड़ाए। आंसर की समेत दोस्तों प्रश्न पत्र लोगों तक पहुंच चुका था। आप लोग यहां पर देख सकते हो, जो साल्वर गैंग थे उनके माध्यम से लोगों तक पहुंचाया जा चुका था। छह लाख में एडवांस सत्तर हजार एक सात और पंद्रह अक्टूबर को होनी है सिपाही भर्ती परीक्षा। सिपाही भर्ती परीक्षा समेत अन्य प्रतियोगी परीक्षा में पास करवाकर ठेका लेने वाले राज्य स्तरीय गैंग का पुलिस ने खुलासा किया है। जी हाँ दोस्तों, कहीं ना कहीं ये खुलासा अब हो चुका है। तो अब बिहार सरकार एक्शन लेती हुई नजर आ रही है। अंदर ही अभी इसकी कवायद चल रही है। पहली फेज की परीक्षा को रद्द किया जाए, जैसे ही इसकी खुलकर खुलासा होगा, खुलकर कोई फैसला आएगा, डेफिनेटली आप तक इन्फॉर्मेशन हमारे द्वारा पहुंचाई जाएगी। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए।